में डीएपी खाद को लेकर के लगातार किसान कहीं ना कहीं परेशान हो रहे हैं और उसको लेकर के सरकार भी लगातार कदम उठा रही है। कहीं थानों के अंदर खाद की पर्ची दी दी जा रही है तो वह कहीं जो सेंटर्स हैं उनके बाहर लंबी लंबी लाइनें लगी हैं। हमारे साथ खुद कृषि मंत्री हैं श्याम सिंह राणा जी, उनसे बात करते हैं। राणा जी, खाद की जो परेशानी आ रही है, डीएपी खाद की जो परेशानी आ रही है, किस वजह से ये परेशानी आई है? क्योंकि हमने देखा था कि जब एक बार पहले भी जब 2014 से 19 में सरकार बनी और 2014 में जब आप लोगों की सरकार आई थी तो उस समय भी एक बार दिक्कत आई थी और कहीं ना कहीं बड़ी भारी परेशानी किसानों को उठानी पड़ी थी। अब किस वजह से ये परेशानी आई है?
देखिए, अभी खाद जो आता है विदेश से, ये जहाँ से भी साउथ अफ्रीका से आता है ये, लेकिन ये वहाँ भी कहीं दिक्कतें आ जाती हैं, कहीं ट्रेन की, कहीं लोडिंग की, आते आते अब जब हिंदुस्तान में आएगा ये तो तीन लाख मीट्रिक टन की हमारी डिमांड है वहाँ पर, जिसमें अभी एक पॉइंट पच्चीस अभी आया है ये, इसमें से डिस्ट्रीब्यूशन भी काफ़ी हो गया, लेकिन कुछ अभी और डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा, कुछ और खाद आएगा। खाद की कोई दिक्कत तो आने वाले टाइम में नहीं आएगी, लेकिन एकदम नहीं आता, ये आता शिफ्ट में है। जैसे अभी जहाँ जहाँ अब रैक लगे हैं वहाँ दिक्कतें दूर होने लग रही हैं, कुछ और, और लग जाएंगे और दिक्कतें दूर हो जाएंगी, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन खाद मिलेगा सबको।
लेकिन ये पैनिक किस वजह से क्रिएट हुआ? क्योंकि अब देखें तो कहीं अभी दो दिन पहले हम देख रहे थे तो शाम थाने के अंदर पर्चियां दी जा रही थी, वहीं सेंटर्स जो हैं उनके ऊपर लंबी लंबी लाइनें लगी है, लोग धक्का मुक्की कर रहे हैं खाद के ये पैकेट लेने के लिए।
नहीं, ये जो थाने वाली बात है ये अब ये नहीं है। कभी एक दो दिन पहले अव्यवस्था होने के कारण कुछ थोड़ा हुआ था, लेकिन अब नहीं है, नॉर्मल है। अब ये सब जगह हमारे सोसाइटियों से खाद मिल रहा है। ये
किस वजह से दिक्कत आई अब की बार? कोई मैनेजमेंट ठीक नहीं हो पाया या खाद आने में लेट हुई, इस वजह से दिक्कत आई?
नहीं, लेट तो हो ही जाता कहीं ना कहीं, दूर से आता है ना, तो इसलिए कहीं लेट भी हो जाता है, लेकिन अब कोई दिक्कत नहीं आएगी, अब खाद के रैक लगने लग रहे हैं।
विपक्ष लगातार निशाना साध रहा है कि नई सरकार आई है, लेकिन दोबारा तीसरी बार लोगों ने तो सरकार बना दी, लेकिन उसी किसान को मारने का काम भारतीय जनता पार्टी कर रही है। आज Randeep Surjewala ने भी प्रेस वार्ता की, उन्होंने कहा कि किसानों ने जो तीन कृषि कानूनों के लिए पूरा आंदोलन किया था, इस वजह से किसानों का के ऊपर गुस्सा उतार रही है सरकार।
देखिए, तीन कृषि कानूनों की बात सुरजेवाला करे या कोई और नेता करे तो उनकी शोभा नहीं देता। तीन कृषि कानून तो कांग्रेस ने ही बनाए थे, मनमोहन सिंह जी की सरकार में बने थे, और दीपेंद्र हुड्डा जी उस समय रोहतक से सांसद थे, वो बड़ी इस चीज़ को उठा रहे थे, भाई जल्दी जल्दी इस कानून को पास करो और आलू की लंबाई दो दो फुट हो जाएगी। वो तो इसके, अब मैं समझता हूँ ये बात, आलू की लंबाई दो फुट हो सकती है क्या?
अब ऐसे तो किसान है वो, उनको किसानों के बारे में ज्ञान नहीं है, ना सुरजेवाले को ना दूसरे को। और विपक्ष में होने के नाते से सरकार नहीं बनी, इसलिए गुस्सा उतार रहे हैं वो।
कैमरामैन अजय के साथ अंकित उदानी, News 18 चंडीगढ़।
और इसी के साथ रुकेंगे एक छोटे से।